सुमारे सत्तर लाख सेवानिवृत्त कर्मचाऱ्यांना अत्यंत कमी Pension मिळते. त्यामुळे सेवानिवृत्तांची अवस्था दयनीय झाली आहे.
चित्तौड़गढ़ में EPS पिचानवे पेंशनर समिति के आह्वान पर पेंशनर्स ने कलेक्ट्रेट पर मानव श्रृंखला बनाकर प्रदर्शन किया।
राष्ट्रीय संघर्ष समिति के तहत चार सूत्री मांगों को लेकर आज पूरे देश भर में रास्ता रोको आंदोलन कर रहे हैं।
पी एस नाइन्टी फाइव राष्ट्रीय संघर्ष समिति भोपाल आर ए धारकर प्रदेश समन्वयक। आज जो हम यहाँ ऐतिहासिक आंदोलन कर रहे हैं, रास्ता रोको आंदोलन।
नमस्कार दोस्तों employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। EPS 95 Pension धारकों की ओर से किए गए रास्ता रोको आंदोलन की print media में जोरों से खबरें प्रकाशित हुई है। कई सारे print media समाचार पत्रों ने, लोकल समाचार पत्रों ने इन खबरों को जोरों से प्रकाशित किया है। राष्ट्रीय संघर्ष समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत के नेतृत्व में EPS 95 Pension धारकों का राष्ट्रव्यापी रास्ता रोको आंदोलन जोरों से हुआ। इसमें EPS 95 Pension धारकों का जन सैलाब भारत सरकार की कुंभकर्ण रूपी नींद उड़ाने उमड़ पड़ा। पेंशनरों के द्वारा प्रमुख मांग, जिसमें कि सात हजार पाँच सौ रुपये न्यूनतम Pension एवं मेडिकल सुविधा के रूप से मुहैया कराने की मांग की जा रही है। देश की प्रगति लेकिन EPS 95 Pension धारकों की अधोगति, न्यायोचित मांगों को मंजूर कराने हेतु रास्ता रोको आंदोलन संपन्न किया गया। देश के 70 लाख औद्योगिक, सार्वजनिक, सहकार और निजी क्षेत्र के रिटायर्ड कर्मचारी यानी कि EPS 95 पेंशनर्स, जिन्होंने अपनी सेवा काल में देश के नवनिर्माण में अपना खून पसीना बहाकर देश को समृद्ध बनाया, आज वही पेंशनर्स अत्यंत कम Pension मिलने के कारण दयनीय व मरणासन्न अवस्था में जीवन जी रहे हैं। परिवार व समाज में सम्मान भी खोते जा रहे हैं। उक्त आंदोलन को कोल्हापुर, बुल्ढाना, भिलाई, आंध्र प्रदेश, पुणे, जमशेदपुर, लखनऊ, झांसी, जबलपुर, कोल्हापुर, भिंड, भोपाल, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा, गुजरात तथा देश में लगभग 200 जगहों पर एक साथ यहां पर पूर्ण किया गया। Pension धारकों ने बताया कि EPS 95 Pension धारक अपनी मांगों को लेकर पिछले 6 से 7 सालों से सक्रिय है। उन्होंने सड़क से लेकर सदन तक, सरकार तक अपनी मांगे पहुंचाने की कोशिश की है। दो बार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से भी मुलाकात की जा चुकी है। कई सांसदों और विधायकों ने कई बार लोकसभा और राज्यसभा में भी इस मुद्दे को उठाया है, लेकिन फिर भी सरकार अपनी जिद पर अड़ी है और EPS 95 Pension धारकों की चार सूत्रीय मांगे, जिसमें न्यूनतम Pension सात हजार पाँच सौ रुपये किए जाना, उसे महंगाई भत्ते से जोड़ना और Pension धारकों को मुफ्त मेडिकल सुविधा समेत जो चार प्रमुख मांगे हैं उन्हें जो है पूरी नहीं कर रही है। इसीलिए Pension धारकों को मजबूर होकर रास्ता रोको आंदोलन का कदम उठाना पड़ा है। आने वाली सीबीटी की बैठक जो कि 27-28 मार्च को होने जा रही है, इसमें यदि EPS 95 Pension धारकों के लिए कोई प्रमुख निर्णय नहीं लिया जाता है तो Pension धारक इससे भी बड़े कदम उठाने के लिए यहाँ पर मजबूर होंगे। इस तरह की कई प्रेस विज्ञप्तियां आपको EPS 95 Pension धारकों के रास्ता रोको आंदोलन से संबंधित देखने को मिलेगी। print media ने EPS 95।
Pension धारकों की Pension वृद्धि को लेकर, EPS 95 Pension धारकों के चार सूत्री मांगों को लेकर और EPS 95 Pension धारकों के अपने रास्ता रोको आंदोलन को लेकर print media में खबरें प्रकाशित की है। जिसके बाद कमांडर अशोक रावत ने EPFO के अन्याय और अत्याचार के विरोध में जो दिनांक 15 तीन 2023 को राष्ट्रव्यापी रास्ता रोको आंदोलन किया गया, उसमें प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से निष्ठा, लगन व क्षमता से भाग लेने वाले सभी प्रभावशाली रीति से इस कार्यक्रम को सफल व ऐतिहासिक बनाने वाले महानुभावों को बधाई देते हुए उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त की है। कहा कि आप सभी 60 प्लस आयु के वृद्ध पेंशनर्स इस भीषण काल में भी अपनी जान हथेली पर रखकर इस आंदोलन में शामिल हुए, इसलिए आप सभी धन्यवाद के पात्र हैं। आप ज्येष्ठ भी है, श्रेष्ठ भी है। आपका आत्मा आक्रोश के साथ सड़कों पर उतरकर तीव्र प्रदर्शन करना, यह आपका वह तप है जो निश्चित रूप से एक दिन सार्थक होगा। आप सभी हमारे संगठन के गौरव है। संगठन आप सभी के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता है। संगठन की ओर से EPS 95 पेंशनर्स के उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं और विश्वास दिलाते हैं कि दिनांक 15 तीन 2023 का राष्ट्रव्यापी रास्ता रोको आंदोलन हमारी मांगों को मंजूर करवाने में सहायक सिद्ध होगा। दोस्तों, यही लेटेस्ट अपडेट आप सभी तक पहुंचाना था। उम्मीद करता हूं ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।